डियर स्टूडेंट्स, तो हम लोग रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन इस टॉपिक के लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया है कि किस प्रकार ये जीन रेगुलेशन क्या होता है, जीन का एक्सप्रेशन किस प्रकार से होता है और जीन एक्सप्रेशन के रेगुलेटर में पॉजिटिव कंट्रोल और निगेटिव कंट्रोल क्या होता है और पॉजिटिव कंट्रोल करने के लिए कौन सा प्रोटीन जिम्मेदार है और निगेटिव कंट्रोल करने के लिए कौन सा प्रोटीन जिम्मेदार है। उससे आगे चलते हैं, एक कंसेप्ट है जिसको कहते हैं operon कंसेप्ट, और इस operon कंसेप्ट के माध्यम से हम लोग अपने ये पॉजिटिव और निगेटिव कंट्रोल को और विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे। Operon कंसेप्ट जेकब, मोनाड और लॉफ, ये तीन साइंटिस्ट हैं, इन्होंने दिया और जिसके लिए इनको 1965 का जो है वो क्या मिला था, नोबेल प्राइज़ मिला था। इनके हिसाब से किसी एक टाइम पे, मान लीजिए ये को-, कोशिका है तो किसी एक टाइम पे जो एंजाइम्स होगा इसका जो लेवल होगा वो क्या होगा, फिक्स होगा, ठीक, लेवल फिक्स होगा। और जैसे ही कंडीशन बदलेगी तो क्योंकि एंजाइम लेवल या कंसंट्रेशन कोई पर्टिकुलर ही मेंटेन कर पाते हैं, तो मान लीजिए ये पहले 30 डिग्री वाला, वही पुराना एग्जांपल ले लेते हैं, और 35 डिग्री, तो लेवल को हम लोग नहीं बदल सकते, कंसंट्रेशन ऑफ एंजाइम्स को नहीं बदल सकते। तो क्या होगा, पुराने वाले कुछ हमको हटाने पड़ेंगे और नए वाले। तो ये जो कंसंट्रेशन या जो लेवल है ये डिसाइड या कंट्रोल कहाँ पे होता है, ट्रांसक्रिप्शन ऑफ डीएनए, इस स्तर पर जो है वो प्राइमरली जो है वो इसको रेगुलेट किया जाता है। ये किसने कहा था, जेकब और मोनाड, इन लोगों ने कहा था। और जो रेगुलेशन होता है या तो इंड्यूस हो सकता है, या तो जो है वो किसी नए प्रोटीन को सिंथेसिस करने के लिए जो है वो सिग्नल हो सकता है, या फिर रिप्रेस हो सकता है। कोई चीज़ जो है सिंथेसिस हो रही है एंजाइम, तो उसकी सिंथेसिस को हम लोग रोकने के लिए वो चीज़ हो सकती है, ठीक है। तो ये दे-, दो तरीके से ये जो एंजाइम के प्रोडक्शन को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने क्या दिया, कंट्रोल जो होता है उसके कंसेप्ट को उन्होंने क्या कहा, operon. Operon एक सीरीज ऑफ रिलेटेड जीन है, ठीक है, series of related gene. Actual में operon क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि कोई एक मेटाबॉलिज्म की जीन ले तो कोई एक पर्टिकुलर जी, एक जीन यहाँ, इससे एक प्रोटीन यहाँ, दूसरी जीन इसी से जो है वो ठीक सटी हुई होगी, दूसरा प्रोटीन यहाँ, तीसरा इसी से ऐसा, तीसरा प्रोटीन यहाँ, या प्रोटीन कह रहा हूँ तो एंजाइम्स भी मान सकते, एंजाइम और प्रोटीन तो लगभग लगभग समान ही होते हैं। All enzymes are protein except, um, except ribozymes, तो हम लोग मान सकते हैं ये। तो एक सम, और इन सबको ये जितने भी जीन हैं जो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम्स बना पा रहे थे, एक एंजाइम, दो एंजाइम, तीन एंजाइम और चार एंजाइम, इन सब का रेगुलेशन किसी एक कंट्रोल सीक्वेंस से होगा या एक ही प्रमोटर से होगा, ठीक है। और जब इस तरीके से होता है कि एक से ज़्यादा जीन या मल्टीपल जीन किसी एक सिंगल प्रमोटर से होते हैं, तो इस पूरे पूरे जो सीक्वेंस है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, operon. इसी का नाम इन लोगों ने क्या रखा, operon, ठीक है। तो ये इससे हम लोगों को समझ में आ गया कि operon एक्चुअल में होते क्या हैं।
नेक्स्ट स्लाइड में हम operon की संरचना को समझने की कोशिश करते हैं। तो अभी जो मैंने बताया, अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे तो एक ये जो है वो जेड वाला हिस्सा, ये जो वाई वाला हिस्सा और ये ए वाला हिस्सा, ये तीन हिस्से जो हैं वो एक्चुअल में तीन डिफरेंट जो है वो जीन के लिए हैं, ठीक है, तीन डिफरेंट जीन के लिए। ये एक अलग एंजाइम कोड करता है और ये एक अलग एंजाइम कोड करता है और ये एक अलग एंजाइम कोड करता है। इसी तरीके से चौथा भी हो सकता था, पांचवा भी हो सकता था, ठीक है। जैसे हम लोग ट्रिप्टोफैन operon में पाँच होते हैं, ठीक इसी तरीके से इसमें संख्या में हम लोगों को ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, ये संख्या कुछ भी हो सकती है, ठीक। तो तीन अलग अलग, एक दो तीन, और क्योंकि ये वाला सीक्वेंस, ये वाला सीक्वेंस और ये वाला सीक्वेंस, या देखें तो ये वाला पूरा पूरा सीक्वेंस किसी प्रोटीन की संरचना का निर्धारण करता है या किसी प्रोटीन की संरचना को बनाता है, तो इसलिए इस वाली जगह को हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रक्चरल जीन। ये सब के सब किस प्रकार के हैं, स्ट्रक्चरल प्रकार के, जो कि किसी एंजाइम की संरचना का निर्धारण कर रहे हैं, ठीक है। अब मैं कह रहा था कि कोई भी इस तरीके के सीक्वेंस में आपस में जो एक समान कार्य करते हो या एक समान किसी कार्य को संपादित करते हो, उस तरीके के जीन ऐसे सीक्वेंस में लगे होंगे और उनका जो कंट्रोल एलिमेंट होगा वो कोई एक ही होगा, मतलब अलग-अलग तरीके के कंट्रोल एलिमेंट नहीं होंगे कि ये वाला अलग कंट्रोल से हो, हो रहा है, इसका अलग कंट्रोल, इसका अलग कंट्रोल, ये नहीं। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए अगर आपको ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म करना है तो जो भी एंजाइम्स आता है सबको एक ही तरीके के सिग्नलिंग नेटवर्क या एक ही तरीके के जो है वो कंट्रोल में हम लोग रख सकते हैं, क्योंकि ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में जितने भी एंजाइम या तो उनकी ज़रूरत पड़ेगी या ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इस उनको अलग-अलग जो है वो कंट्रोल एलिमेंट के पास में रखने से सेल को जो है वो नुकसान ही होता है, क्योंकि एक बैक्टीरिया है उसके पास डीएनए के सीक्वेंस जो है वो लिमिटेड है, तो इसलिए ये स्ट्रेटजी अपनाई जाती है कि जो भी रिलेटेड जो है वो उसको लगभग एक जैसे उसमें रख देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे है इसका प्रमोटर, ठीक, यहाँ पे है इसका प्रमोटर एलिमेंट, जहाँ पे क्या बाइंड करेगा अपना आरएनए पॉलीमरेज। तो ये प्रमोटर का कंसेप्ट आप जो है वो ट्रांसक्रिप्शन वाले चैप्टर में पढ़े ही होंगे। तो प्रमोटर क्या होता है, जहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज आके बाइंड करता है। अब एक जो जगह होती है जिसको हम लोग कहते हैं ऑपरेटर, ऑपरेटर जो है वो बहुत ध्यान से समझने वाली बात है यहाँ पे, क्योंकि आमतौर पे क्या होता है जब हम लोग मुख्यतः Lac operon या ट्रिप्टोफैन operon पढ़ते हैं तो हम लोग समझते हैं कि ऑपरेटर जो है वो उसकी पोजीशन ये प्रमोटर और इसके बाजू में होती है, पर ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मान लीजिए कि ये अपना प्रमोटर है तो Lac operon के केस में जैसे इसमें दिखाया गया है कि जो प्रमोटर है इसके अंदर में ही जो है वो ऑपरेटर साइट, ऑपरेटर साइट कुछ भी नहीं है बल्कि वो साइट है जहाँ पे हमारे रेगुलेटर प्रोटीन यानी एक्टिवेटर प्रोटीन या फिर एक्टिवेटर प्रोटीन या फिर जो सप्रेशन वाले जो प्रोटीन थे, रिप्रेसर जो प्रोटीन है वो जो है वो वहाँ पे बाइंड करे। तो यहाँ पे Lac operon के केस में तो प्रमोटर के अंदर ही होता है। ये जो है अपस्ट्रीम भी हो सकता है और डाउन स्ट्रीम भी हो सकता है, ये कुछ दूरी पे भी हो सकता है, ठीक है। ऑपरेटर मतलब, अ, बट मोस्टली जो है प्रमोटर इसके आसपास, प्रमोटर और ऑपरेटर जो है लगभग लगभग पास पास ही होते हैं। यूकैरियोट्स में अगर देखेंगे तो उसमें जो है वो ये दूरी बढ़ भी सकती है, ठीक है। तो ऑपरेटर वो वाली साइट है जहाँ पे अपना रिप्रेसर आके बाइंड करेगा, ठीक है, फॉर टाइम, ठीक है, ये वाला जगह। उसके बाद एक जीन होता है रेगुलेटरी जीन। ये ज़रूरी नहीं कि operon में ही जो है, जो operon हम लोग कह रहे हैं उसी के आसपास हो। ये रेगुलेटरी जीन क्या करेगा, जो भी हमारे जो कंट्रोल वाले जो जीन थे, मतलब जो हमारा रिप्रेसर जो सिंथेसिस होता है उसकी सिंथेसिस भी तो कोई ना कोई जीन करेगा, क्योंकि अगर वो प्रोटीन टाइप का है तो उसको भी कोई ना कोई, तो उसको क्या बोलेंगे, रेगुलेटरी जीन, यानी या इधर इंड्यूसर या फिर जो है वो रिप्रेसर को जो सिंथेसिस करता है उसको हम लोग बोलते हैं रेगुलेटरी जीन। तो एक operon में मुख्यतः चार तरीके के एलिमेंट होते हैं। एक होता है प्रमोटर, एक होता है रेगुलेटर, एक होता है ऑपरेटर और एक होता है अपना स्ट्रक्चरल जीन, जो मेन वाला, जो जो है वो मेन प्रोटीन को बनाता है। देखिए, तो इसको समझने के लिए हम लोग Lac operon पे चलते हैं, जो कि सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसको समझने के लिए। Lac operon में तीन स्ट्रक्चरल जीन होते हैं, एक, दो, तीन, लेक ए, लेक वाई और लेक जेड, ठीक है। ये तीन जो है अपने स्ट्रक्चरल जीन हैं और ये तीन एंजाइम का सिंथेसिस करते हैं। अगर ये एक्टिव हो तो तीन एंजाइम का सिंथेसिस करते हैं, beta galactosidase gene, permease gene और ट्रांस एसिटाइलेज जीन, ठीक है। इन तीनों का सिंथेसिस करवाते हैं और तीनों ही लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म, लैक्टोज के मेटाबॉलिज्म यानी अगर लैक्टोज सेल के अंदर है या उस बैक्टीरिया के अंदर है तो लैक्टोज को तोड़ने के लिए, ताकि उसका फर्दर सेल एनर्जी बनाने में जो है यूज़ कर सके, तो उसके लिए जो है वो काम में आती है। तो इसका मतलब ये तीनों ही तीनों, ये जो है वो तोड़ने के लिए, ये जो है वो अंदर लाने के लिए, ये जो है एसिटाइलेशन करने के लिए, तो इस तरीके तीनों जो है लगभग एक प्रकार की क्रिया करती है कि लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म करना है, ठीक है। तो ये है अपने स्ट्रक्चरल जीन। ये जो प्रमोटर है, ये जो प्रमोटर एक्चुअल में इसी के अंदर में जो है वो प्रमोटर, जिसमें जो है हमारा जो है वो आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा, और इसी के अंदर में ही ऑपरेटर होता है। और जनरली दो ऑपरेटर होते हैं, ठीक है, एक ऑपरेटर वन होता है और ऑपरेटर टू होता है, पर हम अभी उतने डिटेल में नहीं देखना चाह रहे हैं। और कुछ दूरी पे एक रिप्रेसर जीन या रेगुलेटर जीन हो, मतलब रेगुलेटरी रीजन, या जिसको हम लोग क्या कह रहे थे यहाँ पे जो है वो रिप्रेसर जीन सिंथेसिस करने वाला अपना सीक्वेंस, जो आई सीक्वेंस जिसको हम लोगों ने रेगुलेटर जीन की तरह जो है अभी हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। तो इस पूरे रीजन को ऑपरेटर और प्रमोटर को भी संप्लुटली हम लोग रेगुलेटरी या कंट्रोल एलिमेंट इस तरीके की चीज़ भी हम लोग बोल सकते हैं। अब जो कोशिका है, जो बैक्टीरिया की कोश-, कोशिका है, उसमें बैक्टीरिया सेल, उस बैक्टीरिया, बैक्टीरियम सेल कहना उचित नहीं होगा, तो बैक्टीरियम जो होगा तो उसमें देखिए क्या होता है, एक चीज़ हम लोगों को समझने की ज़रूरत है। ग्लूकोज ग्लूकोज जो है वो हमेशा एनर्जी का प्राइमरी सोर्स है, ठीक है। ग्लूकोज हमेशा एनर्जी का प्राइमरी सोर्स है। तो जब तक ग्लूकोज प्रेजेंट है किसी कोशिका में तब तक तो बैक्टीरिया आसानी से ग्लूकोज को यूज़ कर रहा है, तो उसे किसी दूसरे कार्बोहाइड्रेट को एज एन एनर्जी यूज़ करने की आवश्यकता नहीं है। इस बात को हम लोग को ध्यान रखना है जब हम, क्योंकि इसके बाद हम लोग निगेटिव के बाद पॉजिटिव पढ़ें तो भी हम लोग जब, लेकिन क्योंकि हम लोग अभी पढ़ रहे हैं तो साथ-साथ इस चीज़ को ध्यान रखें। थोड़ी देर बाद देखेंगे कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ। तो ग्लूकोज एक तरीके का प्राइमरी जो है वो एनर्जी सोर्स है। जब तक ग्लूकोज मौजूद है बैक्टीरियम के अंदर तब तक हो सकता है वो लैक्टोज को इस्तेमाल ना करे। लेकिन अभी हम लोग ग्लूकोज को पिक्चर से हटा देते हैं, सामान्य परिस्थिति ले लेते हैं। तो सामान्य परिस्थिति में ये बैक्टीरिया और बैक्टीरिया के अंदर अभी लैक्टोज नहीं है, ठीक है, बैक्टीरिया के अंदर लैक्टोज नहीं है। इसको आ, इस डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। थ्योरी आप जो है वो पढ़ सकते हैं। लैक्टोज अभी नहीं है और ग्लूकोज तो मैं कह ही रहा हूँ कि अभी ग्लूकोज को पूरी तरीके से पिक्चर से निकाल दीजिए। तो जब लैक्टोज नहीं होता तो क्या होता है, जो ये लेक आई या रेगुलेटरी जीन है, इससे जो है वो रिप्रेसर जो है वो सिंथेसिस होगा, मतलब ये अपना रिप्रेसर बन गया, ठीक है, एक्टिव रिप्रेसर जो है हम लोगों का बन गया। और ये एक्टिव रिप्रेसर जो ऑपरेटर साइट है, और ऑपरेटर हम लोगों को पता है कि ये प्रमोटर था, तो प्रमोटर के इधर और इधर स्ट्रक्चरल जीन था, दोनों के बीच में था ऑपरेटर अपना। ऑपरेटर के बीच में आके अपना क्या लग गया, ये रिप्रेसर। और क्योंकि रिप्रेसर लग गया तो आप याद कीजिए जब जो है वो ओपन कॉम्प्लेक्स बनता था और ओपन कॉम्प्लेक्स के बाद आरएनए पॉलीमरेज को यहाँ से आगे बढ़ना था, ये अपना आरएनए पॉलीमरेज है और ये आरएनए पॉलीमरेज को आगे तो कौन नहीं बढ़ने देगा, अपना रिप्रेसर। तो क्योंकि ये जो रिप्रेसर है ये ऑपरेटर के साइड पे जाके जो है वो बाइंड हो गया है, इसलिए ये आरएनए पॉलीमरेज इधर आगे नहीं बढ़ सकता, उसके रास्ते को ये जो है वो रोक के रखा हुआ है। तो इसलिए इस वाले किसी भी स्ट्रक्चरल जीन की सिंथेसिस नहीं हो सकती, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, निगेटिव रेगुलेशन, क्योंकि रिप्रेसर के आ जाने की वजह से इसकी जो भी सिंथेसिस हो रही थी वो पूरी की पूरी क्या हो गई, खत्म। या ये कहें कि जब तक जो है वो लैक्टोज नहीं तो ये पूरी पूरी खत्म हो जाएगी। अब मान लीजिए दूसरा कंडीशन हम लोग ले लेते हैं जिसमें अब बैक्टीरियम के अंदर क्या आ गया, लैक्टोज, और ग्लूकोज अभी भी उसमें नहीं है, ग्लूकोज अभी भी उसमें नहीं है, लेकिन क्या प्रेजेंट है, लैक्टोज। तो लैक्टोज क्या होता है, हम लोगों ने एक कंसेप्ट पढ़ा था एपोरिप्रेसर और कोरिप्रेसर। तो एक्चुअल में क्या होता है, जो ये अपना लैक्टोज होता है ये एक तरीके का इंड्यूसर है, ठीक है। एलो लैक्टोज या लैक्टोज का जो भी आ, मतलब प्रिकर्सर मॉलिक्यूल है वो एक तरीके का क्या है, आ, एक, एक तरीके का क्या है, एलो जो ये है आ, मतलब लैक्टोज एक तरीके का क्या है, प्रिकर्सर मॉलिक्यूल, और ये एलोलैक्टोज जाके बाइंड करता है किससे, रिप्रेसर से। और जब इस ये लैक्टोज प्रेजेंट हो और ये रिप्रेसर से बाइंड कर जाए तो अब रिप्रेसर फ्री नहीं रहता कि ये जाके कहाँ पे बाइंड करे, ऑपरेटर पे। और जब ये फ्री नहीं है कि ये ऑपरेटर पे बाइंड करे तो ऑपरेटर की साइड तो खुली रह गई, तो अब आरएनए पॉलीमरेज इधर आगे बढ़ सकता है, और क्योंकि आरएनए पॉलीमरेज इधर आगे बढ़ सकता है तो ये पूरा पूरा फंक्शनल एमआरएनए का सिंथेसिस कर सकता है, और एमआरएनए बन गया तो अपने तीनों प्रोटीन बन गए। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिए कि लैक्टोज जब प्रेजेंट होगा तभी तो, क्योंकि मेटाबॉलिज्म करना है तो लैक्टोज आएगा तभी उसका मेटाबॉलिज्म करेंगे, अगर लैक्टोज नहीं आया तो उसका मेटाबॉलिज्म करके सर सेल क्यों ज़बरदस्ती में इतना जो है वो मशीनरी अपना इन्वॉल्व करके रखेगा। तो लैक्टोज एक तरीके का इंड्यूसर का काम किया, लेकिन एक्चुअल में एग्जैक्टली इंड्यूसर नहीं, लेकिन फिर भी इंड्यूसर की तरह ही काम किया, क्योंकि इसने एक तरीके से रिप्रेसर को क्या कर दिया, इनएक्टिवेट कर दिया। ठीक है, आगे देखते हैं पॉजिटिव कंट्रोल। पॉजिटिव कंट्रोल में आता है ग्लूकोज का रोल। थोड़ी सी थ्योरी इसमें हम लोग देखते हैं। एक्चुअल में क्या होता है Lac operon में, इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि ग्लूकोज प्राइमरी सोर्स है, तो उसकी जगह जब तक ग्लूकोज मौजूद रहेगा लैक्टोज आप बैक्टीरिया में आ भी जाए या ना भी आए उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये किस तरीके से काम करता है, ये जो ग्लूकोज वाला जो मैकेनिज्म है कि जो जो जिसके कारण Lac operon जो है बंद हो जाता है ग्लूकोज, इसको इस मैकेनिज्म को कहते हैं कैटाबॉलिक रिप्रेशन, क्योंकि जब तक ग्लूकोज मौजूद है और उसका कैटाबॉलिज्म चल रहा है तब तक जो है वो कोई भी इस तरीके की चीज़ नहीं हो सकती। और उसमें जो प्रोटीन होता है उसको बोलते हैं catabolic activator protein, C A P, ठीक, catabolic activator protein C A P. C A P जो है वो एटीपी के डेरिवेटिव, जिसको हम लोग साइक्लिक एएमपी कहते हैं, उसके प्रेजेंस में ही बाइंड कर सकता है। ठीक है, यानी अगर ये जो है वो सीएपी का प्रोटीन है, सीएपी, तो अगर साइक्लिक एएमपी मौजूद होगा तभी ये जो है वो जाके इधर बाइंड कर पाएगा, अदरवाइज बाइंड नहीं कर पाएगा। ठीक, नहीं तो नहीं बाइंड कर पाएगा। और ये कहाँ पे बाइंड करता है, अपस्ट्रीम, यानी इवन प्रमोटर, ये हो गया प्रमोटर, और इधर कहीं अपस्ट्रीम साइड में अगर स्ट्रक्चरल जीन साइड होता है तो उसको क्या हम लोग क्या बोलते हैं, डाउन स्ट्रीम करते हैं। और ये क्या करता है, enhances binding of the RNA polymerase, और आरएनए पॉलीमरेज की बाइंडिंग को क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है, ज़्यादा अच्छे से जो है वो बाइंड कराता है, ठीक है। मतलब एबॉर्टिव ट्रांसक्रिप्शन वाला जो स्टेप हो रहा था उसको जो है वो पूरा पूरा रोक देता है। तो इसीलिए साइक्लिक एएमपी का लेवल जो है वो, और ये जो साइक्लिक एएमपी का लेवल है वो किस पे डिपेंड करता है, ग्लूकोज में। वो किस तरीके से निर्भर करता है आगे हम लोग देखेंगे। तो यहाँ से हम लोगों ने समझा कि ग्लूकोज और ग्लूकोज की प्रेजेंस और एब्सेंस, एब्सेंस से ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज और ग्लूकोज और प्रेजेंस और एब्सेंस से क्या डिसाइड हो रहा है, साइक्लिक एएमपी। साइक्लिक एएमपी से क्या डिसाइड हो रहा है फिर सीएपी। क्यों, साइक्लिक एएमपी प्रेजेंट रहेगा तो वो डीएनए से बाइंड करेगा, और अगर साइक्लिक एएमपी प्रेजेंट नहीं रहेगा तो फिर वो डीएनए से बाइंड नहीं करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों को ध्यान रखनी है। अब इस डायग्राम में देखें, अगर जो है वो ग्लूकोज एब्सेंट है, अभी जो है वो ग्लूकोज एब्सेंट है, तो ग्लूकोज एब्सेंट है तो हम लोगों का सामान्य वही वाला हम लोग चित्र, इससे पहले जो भी हम लोगों ने नेगेटिव रेगुलेशन में दिखा कि लैक्टोज प्रेजेंट या लैक्टोज एब्सेंट, वही दो कंसेप्ट हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे थोड़ी चीज़ को हम लोगों को ध्यान रखना है। जो साइक्लिक एएमपी है उसका सिंथेसिस किससे होता है, एक एंजाइम से होता है, उस एंजाइम का नाम है एडिनाइलेट साइक्लेज, ठीक है। और ये जो है वो ग्लूकोज के प्रेजेंस से रेगुलेट होता है। इसका जो एडिनाइलेट साइक्लेज की जो एक्टिविटी है वो ग्लूकोज के प्रेजेंट पे निर्भर करती है। यदि ग्लूकोज लो है या ग्लूकोज बिल्कुल भी नहीं है तो एडिनाइलेट साइक्लेज जो है वो एक्टिव हो जाता है, ठीक है, एक्टिव हो जाता है। और जब एक्टिव हो जाता है तो साइक्लिक एएमपी के लेवल को क्या करेगा, बढ़ा देगा, ठीक है। अगर इसको इस तरीके से मैं लिख देता हूँ, यदि मान लीजिए ग्लूकोज इसका लेवल हो गया डाउन, तो अपना जो ये एडिनाइलेट साइक्लेज है, अपना एडिनाइलेट, इसका एक्टिविटी हो जाएगा हाई, और क्योंकि इसका एक्टिविटी हाई हो जाएगा तो कौन बढ़ जाएगा, साइक्लिक एएमपी बढ़ जाएगा। तो अगर तो मान लीजिए ग्लूकोज एब्सेंट है और साथ ही दूसरा हमारा कंडीशन क्या, लैक्टोज प्रेजेंट है, दोनों चीज़ें होनी चाहिए, ग्लूकोज एब्सेंट और लैक्टोज क्या है, प्रेजेंट। तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि ग्लूकोज एब्सेंट और साइक्लिक एएमपी जो है वो इस तरीके से जो है बढ़ गई, साइक्लिक एएमपी का लेवल जो है बढ़ गया और साइक्लिक एएमपी जो है सीएपी से बाइंड करके उसको एक्टिवेट कर दिया, तो साइक्लिक एएमपी एक्चुअली क्या करता है, साइक्लिक एएमपी जब सीएपी से बाइंड करता है तो इसकी जो डीएनए बाइंडिंग की जो कैपेसिटी, इसमें कुछ तरह कन्फर्मेशनल चेंज लेके आता है, मतलब स्ट्रक्चर में थोड़ा ऐसा बदलाव ले आएगा कि अब ये डीएनए से ज़्यादा आसानी से बाइंड कर सकता है, और ये खुद डीएनए से ज़्यादा आसानी से बाइंड कर सकता है, और इन टर्न जो आरएनए पॉलीमरेज होता है उसको ज़्यादा आसानी से जो है यहाँ पे बाइंड करवा देता है, बहुत स्ट्रांगली बाइंड करा देता है। तो इसकी जो बाइंडिंग होती है इसको बढ़ाने की वजह से यहाँ पे आरएनए सिंथेसिस की दर जो है वो बढ़ जाती है। तो ग्लूकोज एब्सेंट है और क्या प्रेजेंट होना चाहिए, लैक्टोज प्रेजेंट होना चाहिए। तो साइक्लिक एएमपी सीएपी से पहले इंटरेक्ट करेगा और फिर सीएपी डीएनए से बाइंड करेगा और डीएनए जो ये सी ए पी फिर जो होता है वो आर एन ए पॉलीमरेज को बहुत आसानी से प्रमोटर की साइड पे बाइंड करा देगा, जिससे कि फिर अपने स्ट्रक्चरल प्रोटीन का क्या होना चालू हो जाएगा, एक्सप्रेशन होना चालू हो जाएगा और वापस से अपना, तो ये एक तरीके का क्या हुआ, पॉजिटिव कंट्रोल, क्योंकि ये जो है वो इस क्रिया को जो है वो आसान कर रहा है, उसकी बाइंडिंग की प्रक्रिया को क्या कर रहा है, और आसान कर रहा है, क्योंकि आरएनए पॉलीमरेज जितना टाइटली, जितना स्ट्रांगली बाइंड होगा, जल्दी रिलीज नहीं होगा, उतनी ही आसानी से आगे स्ट्रक्चरल जीन का सिंथेसिस होगा। इसके विपरीत अगर हम लोग देखें कि ग्लूकोज प्रेजेंट है तो चाहे लैक्टोज हो या ना हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, अगर जो है वो ये प्रेजेंट हो तो ग्लूकोज साइक प्रेजेंट है तो इसलिए क्या हो जाएगा, एडिनाइलेट साइक्लेज, इसकी एक्टिविटी हो जाएगी डाउन और इसलिए साइक्लिक एमपी का लेवल क्या हो जाएगा, डिक्रीज। और इसलिए अब इस साइक्लिक, ये जो हमारा सी ए पी जो प्रोटीन था, इससे बाइंड करने के लिए साइक्लिक एमपी उस स्तर पे अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए ये साइक्लिक एमपी जो है वो अब डीएनए सीक्वेंस में अपने कन्फर्मेशनल चेंज नहीं हुआ तो डीएनए सीक्वेंस से बाइंड नहीं हुआ, इसलिए आरएनए पॉलीमरेज को अब उस तरीके से आ, मतलब मदद नहीं कर पाएगा। लेकिन क्या करेगा, सेल्डम बाइंड करेगा, मतलब कभी-कभी जो है बाइंड कर, मतलब ये अटेम्प्ट करता रहेगा बाइंड करने की, तो हो सकता है एक आध बार बाइंड भी हो जाए और आगे चला भी जाए। लेकिन हम लोगों को दूसरा कंसेप्ट पता है, निगेटिव रेगुलेशन। निगेटिव रेगुलेशन से ये जो अपना ऑपरेटर साइड पे जो अपना रिप्रेसर बाइंड हुआ है उसको बाइंड करने के यहाँ पे लैक्टोज प्रेजेंट रहे, यानी ग्लूकोज अगर प्रेजेंट है और लैक्टोज जो है वो ये भी प्रेजेंट है, अगर ये वाला केस है तो अपना ये सेल्डम वाला काम आएगा। लेकिन अगर लैक्टोज एब्सेंट है तब तो यहाँ पे अपना वो जो इन, इनहिबिटर है वो बंधा हुआ ही है, तो ये आगे बढ़ेगा नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से ये है ग्लूकोज के प्रेजेंट और एब्सेंट के कारण किस तरीके से होता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा चार कंडीशन हो सकती है। एक तो कोई नो लैक्टोज नो ग्लूकोज, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि लैक्टोज ही प्रेजेंट नहीं है। यहाँ पे मुख्य रूप से क्या चीज़ देखेंगे, अपना ग्लूकोज नहीं है, कोई बात नहीं, सी ए पी बाइंड भी हो गया, मान लो ग्लूकोज नहीं है और अपना सी ए पी बाइंड भी हो गया यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे तो पॉलीमरेज को आगे जाने से रोकने के लिए क्या बैठा है, अपना रिप्रेसर बैठा है, ठीक है। तो this is negative regulation, यहाँ पे प्रीडोमिनेंटली कौन सी चीज़ काम करेगी, निगेटिव रेगुलेशन। लेकिन अगर हम लोगों ने लैक्टोज थोड़ा सा ऐड कर दिया, अभी भी क्या है, ग्लूकोज एब्सेंट है, तो अब सी आर पी वाली एक्टिविटी काम करेगी, इंड्यूसर एक्टिविटी, क्योंकि ये चीज़ जो है पूरी की पूरी क्या हो गई, निकल गई, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखने की, यहाँ पे सिर्फ सी आर पी एक्टिविटी, अब यहाँ पे आ जाएगा सी आर पी, यहाँ पे जो है अपना रिप्रेसर, ठीक। नो लैक्टोज, कोई लैक्टोज नहीं है, लेकिन मीडियम में जो है वो अब ग्लूकोज हो या ना हो, अगर लैक्टोज ही नहीं है तो हो या ना हो, तो अभी भी अब यहाँ पे कौन सी चीज़ काम करेगी, रिप्रेसर। और अगर ग्लूकोज भी है और लैक्टोज भी है तो कौन सी चीज़ काम करेगी अब यहाँ पे, सी आर P. तो दो जगहों पे रिप्रेसर और दो जगहों पे सी आर पी। और सी आर पी जो है वो पॉजिटिव रेगुलेशन का पार्ट है, क्योंकि एक तरीके से जो है एक्टिविटी को बढ़ाता है, और जो है रिप्रेसर जो है वो निगेटिव एक्टिविटी का पार्ट है। I hope कि आप सबको ये समझ में आएगा कंसेप्ट, बहुत ही आसान है। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मेरे को भेज सकते हैं। Thank you.